नमस्कार दोस्तों ये है खबर इंडिया और अभी अभी हमें मिली है एक बहुत बड़ी खबर लोग्प्रिय टीवी और फिल्प अभिरेता सिधार्ट शुकला की आज यानि गुरवार को मंबई के कूपर हॉस्पटल में मौत हो गई 40 साल की शुकला को गुरवार सबे हाट अटाक आया था सिधार्ट शुकला का किरदार बाले का वधू में काफी लोग प्रिय हुआ था सिधार्ट के घर में उनकी मा और दो बहने है सामचार एजंसी PTI से कूपर हॉस्पटल के अधिकारियों ने बताया कि हस्पटाल पहुँचने से पहले ही उनकी मौत हो गई थी सिधार्ट शुकला ने अपने करियर की शुरुआत मॉडलिंग से की थी सिधार्ट ने टीवी शो बाबुल का अंगना शूटे ना से अभनय की दुनिया में कदम रखा था इसके बाद जाने पहचाने से ये अजनभी और लव्यू जंदिगी में भी अभनय के मौके मिले लेकिन लोग प्रियर बाले का वधू से हुए थे इसके अलावा रियालिटी शो जलक दिखला जा सिक्स, फियर फाक्टर खत्रों के खिलाडी और बिग बॉस 13 में भी दिखे 2014 में सिधार शुकला ने बॉलर वुड में करन जोहर की फिल्म हम्टी शर्मा की दुलहनिया से इंट्री मारी इस फिल्म में उन्हें सहायक अभिनेता का किरदार मिला था सिधार शुकला बिग बॉस 13 के विज़ेतार है जाने माने अभिनेता मनोज वाजपाई ने ट्विजर पर दुख जताते वे लिखा है कि यह बहुत दुख़द और हैरान करने वाली खबर है उनके करेबियों और अपनों को जशती हुई है उसका बयान मैं शब्दों में नहीं कर सकता हूँ नहीं यार सिधार्ट के चर्चा बिग बॉस की को कंटेस्टिंट शेहनास गिल से दोस्ती को लेकर भी होती थी दोरों एक साथ कई लोग प्रिय विडियोज में दिखे थे दोरों की जोड़ी को लोग प्यार से सिधनास भी कहते थे कहा जा रहा है कि शेहनास गिल इस वक्त इस खबर को सुनकर बुरी तरह से तूट चुकी है और उन्होंने अपनी शूट को आधे में ही छोड़ दिया है इस खबर के बारे में और जानकारियों के लिए जिड़ रही है हमारे साथ खबरे इंडिया पर